नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Aashan bhasha में। दोस्तों, rail ticket तो हम सभी बुक करते हैं। कुछ लोग online ticket ज़्यादा पसंद करते हैं, अपने मोबाइल फ़ोन से, अपने कंप्यूटर से घर बैठे ही online ticket लेना ज़्यादा पसंद करते हैं। कुछ लोग जो है ऑफलाइन ticket स्टेशन जा करके काउंटर से लेना ज़्यादा पसंद करते हैं। इन दोनों के कंपेरिजन आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। दोनों के एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों के बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे कि कौन सा ticket हमारे लिए बेस्ट है, ऑफलाइन ticket या फिर online ticket. और हाँ, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि वीडियो के एंड में एक ज़बरदस्त टिप्स आपको देने वाला हूँ ticket को लेकर के, जो कि बहुत कम लोगों को पता है। तो आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, एक एक पॉइंट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को स्किप मत करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इस तरह के जितने भी वीडियोज मैं लेकर के आऊँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। तो चलिए जानते हैं कौन सा ticket हमारे लिए बेस्ट है, online ticket या फिर ऑफलाइन ticket. इन दोनों के बारे में हम लोग पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट है fare. Fare हम लोग कंपेयर करेंगे तो fare में अगर आप online ticket बुक करते हैं तो online ticket में आपको जो है अपने ticket के प्राइस के ऊपर आपको एक्स्ट्रा कन्वीनियंट फ़ी देना पड़ता है, जो कि 15 से लेकर के 30 रुपए तक का हो सकता है और उसके बाद भी आपको प्लस इसके ऊपर में जीएसटी देना पड़ता है। यानी अगर आप online ticket बुक करते हैं तो आपके ticket के ऊपर में आपको एक्स्ट्रा पचास रुपये तक का चार्ज जो है लग सकता है। यही अगर आप ऑफलाइन ticket बुक करते हैं, काउंटर में जाकर के फॉर्म भर के ticket लेते हैं, तो जितना आपका ticket का fare है उतना ही लगेगा, एक रुपये एक्स्ट्रा आपको देने की जरूरत नहीं है। तो अगर fare के मामले में देखा जाए तो fare के मामले में ऑफलाइन ticket आपको सस्ता पड़ेगा, यहाँ पे आपको पचास रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ेगा online ticket में। मगर ज़्यादातर लोग जो है इस चार्ज को जो है नज़रअंदाज करते हैं, घर बैठे ही अपने मोबाइल फोन से, अपने कंप्यूटर से ticket बुक करना ज़्यादा पसंद करते हैं। दूसरे पॉइंट की बात करें तो दूसरा पॉइंट है यहाँ पे ticket कैंसिलेशन का। अगर आप ऑफलाइन ticket लेते हैं और आपका जर्नी कैंसिल हो जाता है, ऐसे में अगर आप अपने ticket को कैंसिल करवाते हैं काउंटर में जा करके, तो चार्ज काटने के बाद में जितना भी पैसा बचता है वो आपको इन हैंड आपके हाथ में मिल जाता है कैश। मगर अगर आप online बुक करवाते हैं ticket को, तो online ticket जो है यहाँ पे अगर आप कैंसिल करते हैं तो आपको यहाँ पे सेवन वर्किंग डेज का जो है समय लग जाता है। सात दिनों का अंदर में आपका जो है पैसा किसी भी समय पे आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाता है। तो रिफंड की बात करें तो रिफंड में आपको जो है ऑफलाइन ticket जो है बेस्ट रहेगा। ऑफलाइन ticket में आपको इन हैंड साथ ही साथ में जो है कैश आपके हाथ में मिल जाता है। तीसरे नंबर के पॉइंट की बात करें तो तीसरा नंबर, अगर हमारा ticket जो है वेटिंग रह जाता है चार्ट बनने के बाद भी, तो कौन से ticket में जो है हम लोग यहाँ पे सफर कर सकते हैं। इस केस में भी आपको यहाँ पे ऑफलाइन ticket जो है ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि अगर आप ऑफलाइन ticket लेते हैं वेटिंग में और चार्ट बनने के बाद भी अगर आपका वेटिंग में ही रह जाता है सीट, तो भी आप एटलीस्ट उस ट्रेन में जो है सफ़र कर सकते हैं, उस ट्रेन में चढ़ करके अपने जर्नी को कंप्लीट कर सकते हैं।
मगर आप online अगर ticket लेते हैं तो यहाँ पे आपको जो है अगर चार्ट बनने के बाद भी आपका ticket जो है वो waitinglist में है तो मतलब आपका ticket जो है वो कैंसिल हो चुका है और अब इसमें सफ़र जो है नहीं कर सकते, आप अपने ट्रेन में जो है ट्रैवल भी नहीं कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे ट्रैवल करते हैं तो आपको यहाँ पे जो है फ़ाइन भी देना पड़ सकता है। तो ये बात का आप जरूर खास ध्यान रखिएगा कि अगर आपका ticket ऑफलाइन है और आपका ticket चार्ट बनने के बाद भी वेटिंग में है फिर भी आप उसमें ट्रैवल कर सकते हैं, मगर online ticket में आप बिल्कुल भी ट्रैवल नहीं कर सकते। अगर आप ट्रैवल करते हैं तो इसके लिए आपको फ़ाइन देना पड़ सकता है। दोनों का कंपेरिजन मैंने आपको बता दिया कि ऑफलाइन ticket में क्या आपको बेनिफिट मिलता है, online ticket में क्या बेनिफिट मिलता है, क्या नुकसान होता है, ऑफलाइन ticket में क्या नुकसान होता है। बहुत लोग मगर online ticket ज़्यादा इसलिए पसंद करते हैं क्योंकि घर बैठे बिना किसी लाइन में लगे वो आसानी से अपने टिकट्स को बुक कर सकते हैं। लेकिन ऑफलाइन ticket में आपको जो है काउंटर तक जाना होता है, लंबी लाइन लगना पड़ता है, फॉर्म भरना पड़ता है, तो बहुत लोग जो है इसके लिए online ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वीडियो के एंड में मैं आपको एक ज़बरदस्त टिप्स बताऊंगा ticket को लेकर के। तो टिप्स ये है कि अगर आप ऑफलाइन ticket बुक करते हैं काउंटर से जा करके, मान लीजिए आपने काउंटर से जा करके 15 तारीख के जर्नी के लिए एक ticket बुक किया, मगर आपका जर्नी जो है किसी वजह से जो है पोस्टपोन हो गया और आप 15 की जगह 17, 18, 19 को जाने वाले हैं, तो अगर आपका ऑफलाइन ticket है तो आप काउंटर में जा करके अपना डेट ऑफ जर्नी जो है वो चेंज कर सकते हैं। मगर उसके लिए एक कंडीशन ये है कि यहाँ पे उस टाइम पे उस डेट में आपका जो है सेम ट्रेन में जो है सीट अवेलेबल होना चाहिए। तो आप आसानी से जो है अपने डेट ऑफ जर्नी जो है यहाँ पे चेंज कर सकते हैं ऑफलाइन ticket में। इसके लिए आपको एक रुपये भी कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज देने की जरूरत नहीं है। बस कंडीशन ये है कि सेम डेट में सेम ट्रेन में आपका जो है कोच में सीट अवेलेबल होना चाहिए। अगर आप online में डेट ऑफ जर्नी चेंज करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जो है पहले ticket को कैंसिल करना होगा, जिसके लिए आपको एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। फिर से आपको दोबारा जो है वहां पर ticket बुक करना होगा, जिसमें भी आपका एक्स्ट्रा कन्वीनियंट फी लगता है। तो देखा जाए तो ऑफलाइन ticket में ज़्यादा बेनिफिट यहाँ पे मिलता है, लेकिन बहुत लोग online ticket बुक करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं क्योंकि वो आसानी से घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही बुक कर लेते हैं। मगर देखा जाए तो ज़्यादा फैसिलिटी जो है ऑफलाइन टिकट्स में है। I hope ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा, आपको समझ में आ गया होगा कि आपके लिए कौन सा ticket ज़्यादा बेस्ट है, ऑफलाइन ticket या फिर online ticket. वीडियो पसंद आया हो तो अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ में शेयर जरूर करिएगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इस तरह के जितने भी वीडियोस मैं आपके लिए लेकर के आऊँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले।